शुप्रबाद बच्चो बाशा संगम के तहट आज हम उडिया भाशा सीखने वाले हैं ये बच्चे आपको कुछ वाक्य सिखाएंगे आप बाद में उनके पीछे दोहराएंगे शुप्रबाद आज हम भाशा संगम के तहट नई भाशा ओडिया सीखने जा रहे हैं जैसे आप इंग्लिश में कहते हैं हेलो और हिंदी में कहते हैं नमस्कार वैसे ही ओडिया में कहते हैं नमस्कार मेरे पीछे दोहराएंगे नमस्कार नमस्कार जैसे हम इंग्लिश में बोलते हैं और हिंदी में बोलते हैं आपका नम क्या है वैसे ही उडिया में बोलते हैं तमारा ना कौन कृपिया मेरे पीछे दर आईए तमारा ना कौन अगर आपको उसका उत्तर देना हो तो आप बोलेंगे जैसे इंग्लिश में बोलते हैं, my name is Avinash, और हिंदी में बोलते हैं, मेरा नम Avinash है, वैसे ही उडिया में बोलेंगे, मो ना, आपका नाम, अटे. मेरे कृपया मेरे पीछे दर आईए, मो ना, आपका नाम, अटे. जैसे हम इंग्लिश में बोलते हैं, how are you, और हिंदी में बोलते हैं, आपका, आप कैसे हो, वैसे ही उडिया में बोलते हैं, तम में किमती अच्छो. क्रिपया मेरे पीछे दर आईए, तम में किमती अच्छो. अगर आपको तर बोलना हो, तो, जैसे हम इंग्लिश में बोलते हैं, I am fine, और हिंदी में बोलते हैं, मैं ठीक हूँ, वैसे ही उडिया में बोलते हैं, मूँ भोलना अच्छी. क्रिपया मेरे पीछे दर आईए, मूँ भोलना अच्छी. अगर आपको किसी से पूछना हो, कि तुम कांसे स्कूल में पढ़ते हो, या फिर, इंग्लिश स्कूल यू आप स्टाडिंग, तो, आप पूछोगे, अगर आपको इसका उत्तर देना हो, तो, आप इंडियो में कहोगे, मैं केवी नंबर वन लेहू रोल में पढ़ता हूँ, और इंग्लिश में कहोगे, मैं केवी नंबर वन लेहू रोल, तो, इसको होँ ओडिया में कहेंगे, नू, केवी नंबर वन लेहू रोल या पढ़ता हूँ, नू, केवी नंबर वन लेहू रोल या पढ़ता हूँ, नू, केवी नंबर वन लेहू रोल या पढ़ता हूँ, नू, केवी नंबर वन